Hello everyone, myself mister Daya Sahu. आज हम लोग प्रकाश के परावर्तन जो चैप्टर है, चैप्टर नाइन ए, यूनिट सिक्स, प्रकाशिकी, क्लास ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ, इसका नोट्स बनाना सीखेंगे, कैसे नोट्स बनाते हैं। चलिए फॉलो करते रहिए, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो प्रकाश का परावर्तन, सबसे पहले हम लोग प्रकाश को जान लेते हैं कि ये होता क्या है। प्रकाश, लाइट, तो यह एक तरह से ऊर्जा का रूप होता है जो सांसारिक वस्तुओं को देखने के लिए हमारी मदद करता है। साथ ही साथ यह हमें ऊष्मा भी प्रदान करता है और ऊर्जा भी प्रदान करता है। पेड़ पौधों को भी इससे लाभ होता है। प्रकाश के वजह से ही वो लोग अपने ऊंचाई में वृद्धि कर पाते हैं, हम लोग भी अपने ऊंचाई में वृद्धि कर पाते हैं। और हमारे ब्रह्मांड में जो ऊर्जा का स्रोत है, प्रकाश स्रोत, वो सबसे बड़ा जो है सूर्य है। सूर्य से हमें सौर ऊर्जा की प्राप्ति होती है और यही प्रकाश का मुख्य स्रोत भी है। इसी से सर्वाधिक मात्रा में प्रकाश हमें प्राप्त होता है। और बहुत सारे तारे हैं और ज्वलनशील पदार्थ भी हैं जिससे हमें लाइट प्राप्त होता है। निर्वात या वायु में प्रकाश का जो वेग होता है तीन गुणित दस के घात आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। मतलब एक सेकंड में प्रकाश जो होता है, प्रकाश की किरण जो होता है वो तीन गुणित दस के घात आठ मीटर की दूरी तय करता है हर एक सेकंड में। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रकाशिकी, तो ऑप्टिक्स, प्रकाश का अध्ययन करना ही प्रकाशिकी कहलाता है। प्रकाश का अध्ययन करना ही प्रकाशिकी कहलाता है। भौतिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत प्रकाश ऊर्जा और उससे संबंधित परिघटना जैसे प्रकाश का परावर्तन है, प्रकाश का अपवर्तन है, व्यतिकरण है, विवर्तन है, ध्रुवण है, इन सब का अध्ययन करना ही प्रकाशिकी कहलाता है। इनकी दो शाखाएं हैं, एक है किरण प्रकाशिकी, रे ऑप्टिक्स। तो किरण प्रकाशिकी के अंतर्गत यह माना जाता है कि प्रकाश किरण के रूप में होता है और इसी के माध्यम से सिद्ध हो पाया कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। तर, तरंग प्रकाशिकी, वेव ऑप्टिक्स, तो इसमें यह माना जाता है कि जो प्रकाश होता है वो तरंग के रूप में होता है। प्रकाश जो होता है तरंग के रूप में होता है। तो ये दो इनके शाखाएं हैं, किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी। मोस्ट आईएमपी टॉपिक है प्रकाश का परावर्तन। चैप्टर का नाम भी यही है, प्रकाश का परावर्तन, Reflection of light.
तो ये होता क्या है, चलिए देखते हैं। प्रकाश का किसी सतह से, चाहे वो चिकनी रहे या खुरदुरी रहे, उससे टकराकर उसी माध्यम में वापस जाना ही प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। जिस पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन होता है उस पृष्ठ को परावर्तक पृष्ठ कहते हैं। चलिए चित्र के माध्यम से हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ देखिए, मैं एक छोटा सा चित्र बनाया हूं, एक दर्पण ले लिया हूं, क्योंकि दर्पण जो होता है सभी लाइट को लगभग रिफ्लेक्ट कर देता है। तो ये दर्पण लिया हूं, दर्पण का ये जो नीचे वाला भाग है, ये, ये इसका पीछे वाला साइड है, दर्पण का पीछे वाला साइड है, और ये है इसका परावर्तक पृष्ठ जिस पर लाइट पड़ना है, परावर्तक पृष्ठ है। तो देखते हैं, एक जब कोई किरण इस पर आपतित हो रहा है, मान लेते हैं ए ओ किरण इस पर आपतित हो रहा है, और फिर ये क्या होता है, आपतित होगा तो परावर्तित भी होगा, क्योंकि ये जो दर्पण रहता है वो परावर्तित कर देता है, तो ओ बी दिशा में ये परावर्तित हो रहा है। अब अपनी सुविधा के लिए जब दर्पण पर कोई नॉर्मल ले लेते हैं, अभिलंब ले लेते हैं, अभिलंब ले लिए नॉर्मल एन ओ, तो नॉर्मल और आपतित किरण के बीच का जो कोण रहेगा, अभिलंब और आपतित किरण के बीच का जो कोण रहेगा वो हमारा कहलाएगा आपतन कोण, और अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच का जो कोण रहेगा वो कहलाएगा हमारा परावर्तन कोण। देख लीजिए A O N, angle A O N यह है आपका आपतन कोण, और एंगल बी ओ एन यह है आपका परावर्तन कोण। जहां पर ये बिंदु मिलते हैं, जहां पर ये जैसे दर्प, दर्पण के जिस बिंदु पर ये टकराती है आपतित किरण, उसके बाद परावर्तित होती है, यही कहलाएगा हमारा आपतन बिंदु। चित्र को अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि थ्योरी आपको याद नहीं करना है, इसी के थ्रू आपको लिखना है, जो भी है जो आप समझ रहे हो उसी को लिखना है। कोई किरण आपतित हो रहा है, उसके बाद परावर्तित हो रहा है, इस पर अपनी सुविधा के लिए एक अभिलंब ले लेते हैं और फिर बनने वाले कोण को परिभाषित कर सकते हैं। ये नीचे दर्पण का पिछला भाग है और ये सामने वाला भाग है, जिसको हम लोग परावर्तक पृष्ठ बोलते हैं, ये जिस पर लाइट इंसिडेंस होगा। देखिए परावर्तन के केवल दो ही नियम हैं। पहला है आपतन कोण आई सदैव परावर्तन कोण आर के बराबर होना चाहिए या होता है। दूसरा, आपतित किरण, पवार-, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं, और जिस तल में स्थित होते हैं, जिस बिंदु पर स्थित होते हैं उसको आपतन बिंदु कहते हैं।
यहाँ डायग्राम में भी देख लीजिए, I is equal to R होना चाहिए परावर्तित होने के लिए, और ये आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों दर्पण के एक ही तल पर स्थित है और जिस बिंदु पर स्थित है यही कहलाएगा आपका आपतन बिंदु। परावर्तन के दो प्रकार होते हैं, एक तो नियमित परावर्तन, रेगुलर रिफ्लेक्शन, तो किसी चिकनी चमकदार सतह से परावर्तन ही नियमित परावर्तन कहलाएगा, जिसके प्रत्येक बिंदु से जो परावर्तित होने वाली किरणें हैं वो समांतर हो, जैसे कि दर्पण है और कोई भी चिकनी सतह है, जैसे स्टील का कोई बर्तन है, वहां से जो परावर्तन होगा वो नियमित परावर्तन कहलाएगा। और दूसरा है अनियमित परावर्तन। अनियमित परावर्तन या विसरित परावर्तन, इरेगुलर या डिफ-, डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन, तो किसी खुरदुरी सतह से परावर्तन ही हमारा अनियमित परावर्तन कहलाएगा, जैसे दीवार है, कागज वगैरह है और कोई भी वस्तु है, उससे जो परावर्तित होने वाली जो किरण होगी वह अनियमित परावर्तन कहलाएगा। अब देखिए, किसी भी वस्तु को हम लोग परावर्तन के ही वजह से हम लोग देख पाते हैं, तो यहाँ पे हम लोग दोनों में अंतर छात्र स्वयं कर सकते हैं। नियमित परावर्तन में क्या होता है, सब जगह से किरण समान रूप से परावर्तित होता है, अनियमित में ऐसा नहीं होता। चिकनी सतह से परावर्तन नियमित परावर्तन होता है और अनियमित में खुरदुरी जगह से। उदाहरण लिख सकते हो आप लोग। चलिए प्रतिबिंब देखते हैं। तो जब किसी वस्तु से चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात किसी बिंदु पर मिलती है अथवा किसी बिंदु से आते हुए प्रतीत होती है तो उस बिंदु को प्रतिबिंब कहते हैं। आ गया समझ में? प्रतिबिंब मतलब इमेज है ना, तो किसी भी वस्तु का इमेज बनना ही प्रतिबिंब कहलाता है। प्रतिबिंब के दो प्रकार होते हैं, एक तो वास्तविक प्रतिबिंब होता है और दूसरा होता है आभासीय प्रतिबिंब। तो पहला है वास्तविक प्रतिबिंब, रियल इमेज। तो जब किसी बिंदु वस्तु से चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात किसी बिंदु पर मिलती है तो इस बिंदु पर बना प्रतिबिंब वास्तविक प्रतिबिंब कहलाता है। देखिए, एक वस्तु है ए बी, जिसके सिरे से कोई किरण परावर्तित हो रहा है अवतल दर्पण में। अब परावर्तन के पश्चात ये मुख्य अक्ष की ओर झुक रहा है। अब यहीं से नीचे की ओर भी एक किरण परावर्तित आपतित हो रही है, जो परावर्तन के पश्चात उसी दिशा में वापस जा रही है। यहाँ पे वक्रता केंद्र है, शायद रहेगा, शायद नहीं, तो वक्रता केंद्र से ही ये वापस जा सकता है पूर्णतः। तो जिस बिंदु पर भी ये कटान बिंदु मिलेगा वहीं पे इमेज बनेगा, और रियल इमेज में सदैव उल्टा प्रतिबिंब बनता है, जिसको पर्दे पर भी हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है? सेम सेम टू सेम हम आप आभासी प्रतिबिंब को भी समझ सकते हैं। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया वास्तविक प्रतिबिंब, तो आप आभासी प्रतिबिंब को जस्ट अपोजिट करके माइंड में रख सकते हो। तो वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टा बन, उल्टा प्रतिबिंब बनता है। हमारा आंख भी वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है जिस पर उल्टा प्रतिबिंब बनता है, रेटिना पर हम प्रतिबिंब बनता है। चलिए सेकंड देखते हैं आभासीय प्रतिबिंब। तो जब किसी बिंदु वस्तु से चलने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात किसी बिंदु पर नहीं मिलती, तो अपनी सुविधा के लिए किसी बिंदु से आते हुए उसको प्रतीत कराते हैं कि इधर से आएगा तो यहाँ पास मिलेगा करके। तो आभासीय प्रतिबिंब देखिए इस प्रकार से मैं एक समतल दर्पण ले लिया हूँ, प्लेन मिरर। अब इस पर कोई रे हम लोग तिरछा आपतित करा रहे हैं तो ये परावर्तन के पश्चात इधर जा रही है। अब ये ऐसा जा रही है कि मतलब कटान बिंदु मिलने की संभावना नहीं है, तो इसको हम लोग पीछे की ओर बढ़ा देते हैं और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये इधर से किसी एक बिंदु से आ रहा है और जिस भी बिंदु से आ रहा है यहीं पे इसका इमेज बनेगा। यही इमेज वर्चुअल इमेज कहलाता है, वास्तविक सॉरी आभासीय प्रतिबिंब कहलाता है। आभासीय प्रतिबिंब तो सीधा बनता ही है, है ना, किंतु इसको पर्दे पर भी प्राप्त नहीं किया जा सकता। वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब में जो अंतर है, छात्र स्वयं अंतर को बता सकते हैं, क्योंकि वो एकदम अच्छे से वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब को स्टडी कर लिए हैं। चलिए, दर्पण। दर्पण एक ऐसा युक्ति है जो अपने ऊपर आपतित होने वाले संपूर्ण किरणों को परावर्तित कर देती है, संपूर्ण किरणों को। तो ब्रह्मांड में ऐसा कोई भी चीज नहीं है, कोई भी क्रिया नहीं है जो संपूर्ण हो, लेकिन बस प्रायोगिक दृष्टिकोण से माना जाता है। तो दर्पण भी ऐसा ही है। व्यवहार में कांच पर जब टीन व मरकरी के यौगिक की कलई करके दर्पण बनाया जाता है, मतलब पीछे में इसको कलई किया जाता है। और एक है सिल्वर नाइट्रेट, इसको भी कांच के पीछे में लगाकर दर्पण बनाया जाता है। परावर्तक पृष्ठ के आधार पर दर्पण जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। परावर्तक पृष्ठ के आधार पर दर्पण तीन प्रकार के होते हैं। पहला देखिए समतल दर्पण, दूसरा है गोलीय दर्पण और तीसरा है परवलयाकार दर्पण। तो समतल दर्पण क्या होता है? जिसका परावर्तक पृष्ठ, देखिए ये ऊपर वा-, नीचे वाला है, ये इसका छाया है, पीछे वाला भाग, या ऐसा बना सकते हैं। तो ये है इसका परावर्तक पृष्ठ, मतलब सामने वाला भाग ही परावर्तक पृष्ठ कहलाता है, जिधर से हम लोग अपना चेहरा देखते हैं। तो जिस दर्पण का परावर्तक पृष्ठ समतल हो वह कहलाएगा, क्या कहलाएगा आपका? समतल दर्पण। दूसरा गोलीय दर्पण या स्फेरिकल मिरर। तो जिस दर्पण का परावर्तक पृष्ठ क्या हो? गोलीय हो, वो कहलाएगा गोलीय दर्पण। तो ये देखिए गोलीय दर्पण एक गोला का एक भाग होता है। अब इधर की गोला की बात करें तो ये अवतल दर्पण कहलाएगा और ये वाला गोला का जो भाग है, वक्र वाला भाग है, ये कहलाएगा आपका उत्तल दर्पण। तीसरा जो है परवलयाकार दर्पण, पैराबोलिक दर्पण। तो इस दर्पण का परावर्तक पृष्ठ परवलयाकार होता है। कहीं-कहीं हमें देखने को मिलता है कि दर्पण परवलयाकार रहता है, जैसे उभरा हुआ रहता है कहीं पे बहुत ज्यादा अंडाकार में। तो इधर से देखने पर फोटो बड़ा दिखता है, कहीं पे बड़ा हमारे जैसे मुंडी बड़ा दिखता है, पेट एकदम पतलू हो जाता है। तो ये परवलयाकार दर्पण होता है, पैराबोलिक मिरर। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है गोलीय दर्पण। समतल दर्पण जो होता है प्लेन ही होता है, है ना, इस पर कोई विशेष नहीं है। स्फेरिकल मिरर पढ़ेंगे हम लोग। वह दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ गोलीय होता है गोलीय दर्पण कहलाता है। तो जो गोली दर्पण है वह भी एक गोले का एक भाग होता है, जिसका एक फलक चमकदार होता है, सामने वाला पृष्ठ जिस पर हम लोग चेहरा देखते हैं, जिसको परावर्तक पृष्ठ भी कहते हैं, और दूसरा जो फलक होता है वो अपारदर्शी होता है, जिस पर कोई प्रतिबिंब बनता नहीं है। तो गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है अवतल दर्पण, जिसको कॉन्केव मिरर बोलते हैं, अवतल दर्पण। जिस गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ दबा हुआ हो, जिस गोलीय पृष्ठ का परावर्तक पृष्ठ क्या हो, दबा हुआ हो, वो कहलाता है अवतल दर्पण। चम्मच ले लेते हैं उदाहरण एक, है ना, चम्मच ले लेते हैं उदाहरण।
तो चम्मच का देखिए अंदर वाला भाग क्या कहलाएगा हमारा? अवतल दर्पण कहलाएगा, है ना। और इसका ये हो जाएगा आपका परावर्तक पृष्ठ। अब हम लोग जैसे बात कर रहे हैं उत्तल दर्पण की, तो ये बाहर वाला भाग क्या कहलाएगा हमारा? उत्तल दर्पण, जिधर से लाइट क्या होगा? रिफ्लेक्ट होगा। देखिए इसको अच्छे से माइंड में सेट कर लीजिए। अवतल दर्पण के लिए ऐसा जो होगा इसका डायग्राम बनेगा। यह है रहेगा परावर्तक पृष्ठ, जिधर से लाइट प्रकाश का परावर्तन होना है, और ये अपारदर्शी माध्यम है, पीछे साइड है लाइट दर्पण का। अब देखिए उत्तल दर्पण, तो उत्तल दर्पण कॉन्वेक्स मिरर, जिस गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ उभरा हुआ हो, देखिए ये उभरा हुआ है, जैसे चम्मच में भी ये उभरा हुआ है, यही इसका क्या कहलाएगा? उत्तल दर्पण कहलाएगा, परावर्तक पृष्ठ कहलाता है ये, जिस पर लाइट परावर्तित होना है। इधर ये अपारदर्शी पृष्ठ है। तो उम्मीद है आप सबको अच्छे से समझ में आया होगा। इसको हम लोग सीरीज में बनाएंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। ओके एवरीवन, आप लोग अच्छे से स्टडी करते रहिए। Thank you everyone, thank you.